जेल PEN के INK में ये चीज़ क्या है? इस आदमी को ऐसा क्या हुआ कि इसने सिर्फ एक स्मार्टफोन के लिए अपनी पत्नी को ही बेच दिया? और क्यूआर कोड में इन तीन स्क्वायर का क्या काम होता है, जानने के लिए बने रहना वीडियो के अंत तक। नंबर वन, आपने हमेशा देखा होगा सारे जो क्यूआर होते हैं उसमें इस तरीके के तीन बॉक्स होते हैं, तो ये क्यों होते हैं और इसका काम क्या होता है? दरअसल ये क्यूआर स्कैनर को एक्यूरेसी देता है। दरअसल कई बार क्यूआर स्कैनर टेढ़ा होता है या फिर हम कई बार फोन को टेढ़ा करके स्कैन करते हैं। ऐसे में क्यूआर स्कैन इन बॉक्स के जरिए अपने आप क्यूआर कोड को सही तरीके से स्कैन कर लेता है। अगर ये बॉक्स नहीं होंगे तो हमें स्कैन करने में काफी ज्यादा समय लगता है। नंबर टू, आप में से कई लोगों ने PEN में इस चीज को नोटिस किया होगा, तो आखिर ये क्या होता है? सबसे पहले आपको बता दें कि ये सिर्फ जेल PEN में ही पाया जाता है। आप कह सकते हो कि इसकी वजह से ही जेल PEN को जेल PEN कहा जाता है, क्योंकि ये जेल INK को सूखने से रोकता है। जेल PEN के INK में वाटर बेस्ड जेल का इस्तेमाल किया जाता है, जो आपको यहाँ इस तरीके से दिख रहा होगा, और इस चीज को INK के साथ मिक्स कर दिया जाता है, जिससे हैंड राइटिंग काफी ज्यादा स्मूथ आती है और देखने में काफी ज्यादा सुंदर लगता है, क्योंकि ये बॉल PEN के मुकाबले ज्यादा अच्छा होता है। नंबर थ्री, उड़ीसा के इस व्यक्ति ने अपनी पत्नी को ही बेच दिया। जी हाँ दोस्तों, इसने अपनी पत्नी को शादी से बस कुछ ही महीनों बाद राजस्थान के एक आदमी को बेच दिया। उसने ये क्यों किया, ये और भी ज्यादा शॉकिंग है। उसने ये सब कुछ सिर्फ एक फोन के लिए किया। उसने अपनी पत्नी को बस एक स्मार्टफोन की खरीदने के लिए बेच दिया। नंबर फोर, इंडिया की तरह ही तुर्की में भी एक बहुत ही अजीब सुपरस्टिशन है। अगर वहाँ पर किसी ने ब्रेड के ऊपर अपने पैर रख दिए तो उसका बैड लक शुरू हो जाता है। दरअसल ये वहाँ के लोगों का ऐसा मानना है, बाकी इसमें सच्चाई कितनी है ये तो सिर्फ वही लोग जानते होंगे। तो गाइस, आपको सबसे अच्छा फैक्ट कौन सा लगा हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं, और ऐसे ही अमेजिंग वीडियोस के लिए हमारे चैनल को Subscribe करना बिल्कुल ना भूलें।